और इस चीज का एससी, एसटी, ओबीसी का समाज का सबसे ज्यादा नुकसान उन्हीं लोगों से हुआ है जिन्होंने संविधान बचाने की बात कर रहे थे।
जिन मतों पर एकाधिकार का दावा करती थी बहुजन समाज पार्टी, वही मत कहीं न कहीं इस लोकसभा चुनाव में उनसे खिसकते दिखाई दिए और इंडिया गठबंधन के पक्ष में जाते दिखाई दिए। और यही वजह रही कि बहुजन समाज पार्टी न सिर्फ हाशिए पर चली गई बल्कि इंडिया गठबंधन का उदय भी हो गया। और अब इन मुद्दों पे सबसे बड़ी ये चर्चा है कि आखिर इन वोटों को सहेजेंगे कैसे। हमारे साथ हैं यूपी के अध्यक्ष जो बहुजन समाज पार्टी के हैं और शुरू से कार्यकर्ता से यहाँ तक पहुंचे हैं, तो बहुत बेसिक जानते हैं। तो सबसे पहले तो स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपके चैनल।
अब आप ये बताइए कि आप अपने जो वोट बैंक हैं जिन पर बहुजन समाज पार्टी कभी एकाधिकार मानती थी, अब वो खिसकते हुए दिखाई दे रहे हैं, और क्या लगता है आपको कि किसके लोकसभा चुनाव में, और दूसरा इसी से जुड़ा कि उनको अब सहेजेंगे कैसे?
निश्चित है कि जो हमारा वोट बेस है और जो बहुजन समाज पार्टी से जुड़े हमारे सब समाज के लोग हैं, कहीं ना कहीं इस इंडिया और इंडिया गठबंधन ने जनता को गुमराह करने का काम किया था। और जब वो गुमराह करने का काम किए तो हम लोग उतनी मजबूती से उनको अपने लोगों को समझाने में कामयाब नहीं हो पाए, जिससे ये रिजल्ट आया है। निश्चित है कि अब आने वाला जो चुनाव होगा, चाहे उपचुनाव हो चाहे और चुनाव हो, क्योंकि हमारे लोग बूथ स्तर तक, गांव स्तर तक, चाहे वो कोऑर्डिनेटर हो और खुद मैं जाने का काम कर रहे हैं, उन बातों को समझाने का काम किया जाएगा। क्योंकि चुनाव के बाद हम जब गांव में गए हैं, अपने लोगों के बीच में चुनाव के बाद मैं गांव में गया, जब मैंने पूछा तो उन लोगों ने कहा कि अध्यक्ष जी धोखा हो गया। हमने कहा क्या धोखा हुआ? कहीं नहीं, डर दिखाया गया हमको, क्योंकि यहीं के सांसद थे अयोध्या के माननीय लल्लू सिंह जी। माननीय लल्लू सिंह जी ने कहा कि हमको दो सौ बहत्तर सीटें चाहिए सरकार बनाने के लिए और चार सौ पार होने चाहिए संविधान बदलने के लिए, जबकि ये गलत है। बाबा साहब ने जितनी मजबूती से इस देश का संविधान बना के गए हैं, वो संविधान इतनी आसानी से बदला नहीं जा सकता। उसके आर्टिकल को संशोधन करके निश्चित है किसी को नुकसान किसी को फायदा तो दिया जा सकता है। और इस चीज का एससी, एसटी, ओबीसी का समाज का सबसे ज्यादा नुकसान उन्हीं लोगों से हुआ है जिन्होंने संविधान बचाने की बात कर रहे थे। भारतीय जनता पार्टी भी कर रही है, तमाम सरकारी संस्थाओं को प्राइवेट कर दे रही है और प्राइवेट में आरक्षण नहीं दे रही है, तो हमारे एससी, एसटी, ओबीसी का नुकसान हो रहा है। और जो ये संविधान बचाने की बात कर रहे हैं, इन लोगों ने भी धोखा दिया, जबकि यही पीडीए की बात करने वाले समाजवादी ने बैकलॉग भर्ती को रोक लगाया, ठेकेदारी के आरक्षण बहन जी ने दिया था संविधान के तहत, उसको छीनने का काम किया। बहन जी ने तमाम एससी, एसटी के आदिवासी अधिकारियों को प्रमोट किया था, उनको डिमोशन करने का काम किया, भरी पार्लियामेंट के अंदर बिल फड़वाने का काम किया। वही लोग ऐसी बात कर रहे थे कि लगता सबसे बड़े संविधान के हितैषी हैं। ये बात हम लोग अपने लोगों में समझाने में कुछ कम कामयाब हो पाए। और निश्चित है उसके लिए हम लोगों की रणनीति, मान्य बहन जी ने रणनीति बनाई है। हमारे सारे लोग गांव स्तर तक, बूथ स्तर तक जा करके फिर से बूथ कमेटी को सही बना करके और अपने लोगों को समझाने का काम करेंगे। और निश्चित है कि वो वोट हमारा कहीं गया नहीं है। वोट हमारा कह रहा था कि हमको डर दिखाया गया, हमसे कहा गया कि आपको जो बच्चों को शिक्षा मिल रही संविधान के बल पर, आपको सम्मान मिल रहा संविधान के बल पर, आपके बच्चों को नौकरी मिल रही संविधान के बल पर, ये भाजपा इस संविधान को बदल देगी, हम बचाएंगे। ये डर दिखाया गया, हमारे लोग कह रहे थे, ये डर दिखा करके हमारा वोट लिया गया, जबकि धोखा हुआ है। ये लोग कोई भी हमारा संविधान बदल नहीं सकता, ये मुझे नहीं मालूम था। गांव का वोटर हमारा कह रहा था, हमें ये नहीं मालूम था, अब हमें मालूम हो गया, अब हमें कोई गुमराह नहीं कर पाएगा। हम लोग गांव गांव जा रहे हैं।
खट खटाखट फटाफट बहुत चला।
ये तो धोखा है, ये धोखा है जनता के साथ। इस पे तो मेरा कहना चुनाव आयोग के भी संज्ञान में लेना चाहिए। इस तरीके के लुभावने वादे जो देते हैं, जो कहते हैं कि हम संविधान बचाएंगे, अगर इनको वाकई में संविधान पे भरोसा होता तो जिस तरीके BSP कहती है कि जनता को गुमराह करने के लिए कोई लुभावना वादा मेरा नहीं होगा, कोई घोषणा पत्र नहीं होगा, कोई मैनिफेस्टो नहीं होगा, हमारा बहुजन समाज का मैनिफेस्टो है बाबा साहब का बनाया हुआ भारतीय संविधान।
संविधान तो इस समय हर आदमी की जेब में चल रहा है।
और और जो जेब में लेके संविधान को चल रहे हैं, हर वक्त हाथों में लेके चल रहे हैं, अगर उनको पूरी तरह से बाबा साहब के संविधान पे भरोसा है तो जिस तरीके बहुजन समाज पार्टी कहती है हमारा मैनिफेस्टो, हमारा घोषणा पत्र बाबा साहब का संविधान है, जिस दिन हम सत्ता में आएंगे बाबा साहब के इसी संविधान को ईमानदारी से लागू करा देंगे, उससे इस देश का समूचा विकास हो जाएगा। अगर इस पे विश्वास है तो अलग से मैनिफेस्टो नहीं जारी करना चाहिए। जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने कहा कि हम पांच किलो राशन देंगे इंडिया गठबंधन के लोगों ने, तो इंडिया के लोगों ने क्या कहा, हम दस किलो राशन देंगे। ये धोखा नहीं है जनता के साथ। कोई पांच किलो राशन का लालच दे रहा तो कोई दस किलो राशन का लालच दे रहा, कोई कह रहा दो हजार सम्मान निधि देंगे भाजपा के लोग, तो ये गठबंधन के लोग इंडी-, इंडिया के लोग कह रहे हैं हम साढ़े आठ हजार देंगे। वो कह रहे हैं बीस लाख लाने की बात करते, ये कह रहे हैं पूरे देश की महिलाओं को एक लाख देंगे। कहां से दोगे? ये देश को खा जाएंगे लोग इस तरह घोषणा करके।
आप तो आ, आप आप तो ये भी कह रहे थे कि भाई जो जहां जिनकी सरकार है वहां ये जो यहाँ घोषणा कर रहे हैं वहां नहीं लागू।
बिल्कुल करना चाहिए। मैं तो आज कहता हूं, अगर ये कांग्रेस के लोग पीडीए की बात कर रहे हैं, अगर ये इस तरह का वादा जो करते थे तो इनकी जहां सरकारें हैं, बहन जी उत्तर प्रदेश में थी तो बहन जी ने बैकलॉग भर्ती करने का काम किया, बहन जी ने एससी समाज को अगर ठेकेदारी में नहीं तो आरक्षण देने का काम किया, बहन जी ने प्रमोट करने का काम किया। मैं मांग करता हूं कांग्रेस पार्टी से कि अगर आप ये नाटक मत करो घोषणा पत्र का, आप अगर सच्चे हितैषी हो तो संविधान के तहत ही बहन जी बैकलॉग भर्ती कर रही थी, जहां आपकी सरकार वहां करा के दिखाओ, सदन के अंदर मांग करो, भाजपा से नहीं करेंगे। इन लोगों का दोहरा चरित्र है।
चर्चा तो ये भी चल रही कि आउटसोर्सिंग पे जो भर्तियां होती हैं उसमें भी आरक्षण लागू
मैं ये मांग कर रहा हूं कि आउटसोर्सिंग पर भी आरक्षण हो, प्राइवेट में भी आरक्षण हो, लेकिन पहले तो जो बाबा साहब की हमारी नौकरी सरकारी विभागों में जो खाली पड़ी है, जिसको बैकलॉग कहा जाता है, उसको तो भर्ती करें। कांग्रेस की जहां सरकार वहां भर्ती कराए। आप विपक्ष के नेता हो, आप सदन में इस बात को उठाओ, नहीं उठाएंगे ना ये भर्ती कराएंगे। अरे उस साढ़े आठ हजार जाके वहां तो दो पब्लिक को, जहां आपकी सरकार है वहां तो जाके एक लाख महिलाओं को दो, क्यों नहीं दे रहे हो? ये झूठा वादा करके जनता को गुमराह करने की रणनीति है। और इसी सब बातों को हम लोग पर्दाफाश करेंगे कि भाजपा और कांग्रेस दोनों में कोई फर्क नहीं है। ये दोनों जनता को गुमराह करते हैं, लालच देते हैं और लालच दे करके वोट लेते हैं, उसके बाद कहते हैं तो जुमला था।
akash anand के आने से जो है, क्या आपको लगता है कि अब Bahujan Samaj पार्टी में और तेवर और कलेवर बदल जाएगा?
निश्चित है, वो नौजवान है, बाकी तो लोग फर्जी नौजवान हैं जिनकी पचास पचपन साल उम्र हो गई है, वो अपने आप को नौजवान बताते हैं। नौजवान तो आकाश भाई वाले हैं और नौजवानों में एक उनकी अच्छी पकड़ है। नौजवान उनको एक आशी वाली निगाह से देख रहा है, निश्चित से नौजवान इस देश का उनके साथ खड़ा होगा।
एक आखिरी सवाल, हाथरस को लेकर के किसी पार्टी ने कोई आवाज़ नहीं उठाई, लेकिन मायावती जी ने आवाज़ उठाई और उनके जो जुड़े संगठन ने आवाज़ उठाई और एक साफ कहा कि भाई जो दोषी हो उन पे कार्रवाई हो, लेकिन बाबा पे ना तो एफआईआर हुई, ना उनका कहीं नाम आया और एसआईटी जांच में उनका जिक्र है।
निश्चित है कि Bahujan Samaj पार्टी हर दुखी पीड़ित मजलूम के साथ खड़ी है और माननीय बहन जी इस बात को बहुत गंभीरता से लेती हैं। जैसे ही घटना की खबर मिली है, माननीय बहन जी ने ट्वीट करके मृतक परिवार को शोक संवेदना व्यक्त किया था और जो घायल परिवार थे उनके इलाज के लिए सरकार से मांग किया था। और फिर बहन जी ने तुरंत मुझे बहन जी ने निर्देशित किया कि आप वहां पर जाओ और मृतक परिवार से मिलो, उनको शोक संवेदना व्यक्त करो, हॉस्पिटल में जाओ और जो मरीज हैं उनका समुचित इलाज हो रहा कि नहीं हो रहा उसकी जानकारी करो और उनका सहयोग करो। निश्चित है माननीय बहन जी के निर्देश पर मैं गया था, एटा में गया, तमाम मृतक परिवारों से मिला, शोक संवेदना व्यक्त किया, उन परिवार वालों से मिला। फिर मैं घटना स्थल पर गया जहां घटना हुई थी। फिर मैं हाथरस कई गांव में गया, अलीगढ़ कई गांव में गया, हॉस्पिटल में गया और मैं सरकार से ये मांग किया हूं कि जिसके घर में कई कई लोगों की मृत्यु हुई है उनके घर में उन बच्चों के भरण पोषण के लिए, उनकी शिक्षा के लिए ये जो दो लाख रुपए दे रहे हो ये कुछ भी नहीं है, इससे नहीं हो सकता। वहां पर उनका जो सहयोग दिया जा रहा है वो बढ़ाया जाए ताकि उनके बच्चों की अच्छी शिक्षा मिल सके, परिवार का भरण पोषण हो सके और ऐसे मृतक परिवार के घरों में कम से कम एक एक नौकरी उन परिवार को जीविकोपार्जन के लिए देना चाहिए।
इनके नाम पे लोग आए थे बाबा भोले, उनके बारे में भी आप लोगों ने कहा था कि उनकी भूमिका तय होनी चाहिए।
निश्चित है।
चाहे वो बाबा हों, चाहे उनके सेवादार हों और चाहे वहाँ का प्रशासन हो। जिस प्रशासन ने इतना बड़ा कार्यक्रम करने की अनुमति दिया, उस प्रशासन को भी उस हिसाब से समुचित व्यवस्था करनी चाहिए थी, जो नहीं थी। इस नाते घटना घटी है। इसके लिए माननीय बहन जी ने भी और मैं भी ये मांग करता हूं कि उच्च स्तरीय जांच हो, जांच में जो दोषी पाए जाएं उनको सजा दी जाए, चाहे वो बाबा हो, चाहे सेवादार हो, चाहे वहां प्रशासन हो।
ये थे विश्वनाथ पाल जी, जो बड़ी बेबाकी से सारी चीजों को बता रहे थे और ये भी बता रहे थे कि इस बार लोकसभा चुनाव में जो नतीजे निकले हैं उसके बाद बहुजन समाज पार्टी नए सिरे से संगठित हो रही है और अपने संगठन को एक बार फिर खड़ा करके वो कोशिश कर रही करेगी कि जो उनके अपने वोट बैंक थे वो उनके हाथ से ना निकलें और साथ ही साथ जो बाकी वोट बैंक थे वो बहुजन समाज पार्टी की तरफ आकर्षित हों, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी की जो भूमिका है उसको लेकर वो इंडिया की गठबंधन की जो पार्टियां हैं उन पर सवाल उठा रहे हैं और ये कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं चूक तो हो गई जो हम लोगों को अपने समझा नहीं सके और इंडिया गठबंधन के झांसे में वो लोग आ गए और आज पछता रहे हैं। मनवीर सिंह, अयोध्या, UP Tak.